मैं Prakash आपका स्वागत करते हैं दोस्तों आपके अपने current heaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज है आठ जुलाई 8जुलाई 2021 से जितने भी इम्पोर्टेंट current affair के क्वेश्चन बने हैं उसके साथ हम डिस्कस करेंगे स्टैटिक जीके और प्लस रिलेटेड फैक्ट। तो आपके सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होता है सेशन। ये डेली रोज़ छः बजे होता है सुबह, तो आप डेली इसको फॉलो करें। आप किसी भी एग्जाम्स में अप्लाई करें दोस्तों, किसी भी एग्जाम्स के लिए आप एलिजिबिलिटी अपनी दिखा सकते हैं इसको देखकर, इसको करके। दोस्तों अगर बात करेंगे किस एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है तो सारे SSC, railway, bank, UPSI, UPTPL, SC, PT, TET हो गया, सी टेट हो गया, सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण रहता है दोस्तों ये सेशन। डिफेंस हो गया, तो आप चाहे जिस भी सेक्टर्स के लिए current affair plus GK, static GK सब कुछ देख सकते हैं छः बजे मात्र दस से पंद्रह मिनट में। चलिए आज के पहले क्वेश्चन से हम स्टार्ट कर लेते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय ने की निपुण भारत कार्यक्रम की शुरुआत? दोस्तों ये निपुण भारत कार्यक्रम की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? तो आप बता देंगे दोस्तों ये शिक्षा मंत्रालय द्वारा किया गया है दोस्तों, शिक्षा मंत्रालय। अच्छा, शिक्षा मंत्रालय द्वारा किया ही गया है तो आप बताएंगे शिक्षा मंत्री कौन है? तो हमने आपको एक ट्रिक बताया था दोस्तों, याद करने का एक प्रोसेस बताया था। किसी भी मंत्री का अगर नाम आपके जुबान पे आना चाहिए तो उसके मंत्रालय के साथ आना चाहिए। जैसे बात करें शिक्षा मंत्रालय, शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, इस तरह बोलेंगे। जैसे जनजाति मंत्री हैं तो जनजाति मंत्री की अगर बात करेंगे तो बोलेंगे जनजाति मंत्री अर्जुन मुंडा, इस तरह बोलेंगे दोस्तों। जैसे बात करें गृह मंत्री तो गृह मंत्री अमित शाह। जब भी बात हो रक्षा मंत्री की तो रक्षा मंत्री को ऐसे बोलेंगे, किस तरह बोलेंगे? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, विदेश मंत्री Subrahmanyam Jaishankar, road and transport मंत्री नितिन गडकरी। दोस्तों बोलेंगे केमिकल और फर्टिलाइजर मंत्री D V Sadananda Gowda, consumer affair मंत्री रामविलास पासवान, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, लॉजिस्टिक टेलीकॉम मंत्री Ravishankar Prasad, food and processing मंत्री हरसिमरत कौर बादल। थावर चंद्र गहलोत की अगर बात करेंगे तो बोलेंगे इनको सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्री थावर चंद्र गहलोत, मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, ट्राइबल अफेयर्स यानी कि जनजाति मंत्री अर्जुन मुंडा, इस तरह से बोलेंगे। जैसे बात करें यहाँ पे महिला और बाल विकास की बात हुआ है तो महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन, पर्यावरण वन सूचना और प्रसारण मंत्री Prakash जावड़ेकर, रेल मंत्री या फिर वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल, पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री अब मुख्तार अब्बास नकवी, संसदीय कार्य मंत्री या फिर कोयला और खान मंत्री प्रहलाद जोशी, इस तरह बोलेंगे तो आपको कभी भी यह मंत्री का नाम कभी भूलेगा ही नहीं दोस्तों, है ना, याद रखेंगे। दोस्तों इस निपुण में क्या काम किया गया है, निपुण का मतलब क्या हुआ सर यहाँ पे? निपुण दोस्तों याद रखेंगे, निपुण भारत कार्यक्रम शुरू किया गया है भारत द्वारा, यह भारत कार्यक्रम शुरू किया गया है। निपुण कार्यक्रम का उद्देश्य होगा मात्र कि भारत में प्रत्येक बच्चे को 2026-27 तक ग्रेड थ्री के अंत तक मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मक एफ एल एन जिसे बोलते हैं प्राप्त हो जाए। निपुण का पूर्ण रूप होता है दोस्तों national initiative for processing for processing in reading with understanding and numeracy. याद रखेंगे, national initiative for proficiency for proficiency in reading with understanding and numeracy. दोस्तों याद रखेंगे ये बातें, क्योंकि निपुण का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। इस तरह भी लिखते हैं एन आई पी यू एन, इस तरह भी इसको लिखा जा सकता है। दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में किसने the fourth lion essays for Gopal Krishna Gandhi नामक पुस्तक लिखी है? तो बता देंगे दोस्तों, यह पुस्तक जो लिखी गई है वेणु माधव गो-, गोविंद और श्रीनाथ राघवन द्वारा, दोनों के द्वारा लिखी गई है दोस्तों। दोस्तों याद करेंगे, क्योंकि आपको पता है इस बुक में कितनी बहुत सारी रचनाएं लिखी हुई हैं। अगर बात करेंगे दोस्तों इस बुक में निबंधों, निबंधों की संख्या कितनी है तो बताएंगे छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स निबंध इसमें लिखे गए हैं दोस्तों। यह बात याद रखेंगे, जो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों और दुनिया भर से आए व्यक्तियों द्वारा दिए गए हैं। बहुत सारे निबंध हैं इस बुक में लिखा गया है वेणु माधव गोविंद द्वारा और श्रीनाथ राघवन द्वारा, यानी कि इसका राइट आंसर दोनों हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसके द्वारा विकसित किया गया 10 मीटर ब्रिजिंग सिस्टम? दोस्तों 10 मीटर ब्रिजिंग सिस्टम जो विकसित किया गया है यह डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है। किसके द्वारा दोस्तों? डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया है। डीआरडीओ के बारे में सब कुछ बताएंगे, पहले इसके बारे में सुन लीजिए, इस प्रश्न के बारे में। सेना ने उत्पादन agency Larsen and Toubro limited, आपने एल एंड टी सुना होगा, वही लिमिटेड कंपनी एक है दोस्तों, जो रक्षा के, रक्षा के मामले में सहयोग प्रदान करती है भारत का। तो डीआरडीओ भी उसी से जुड़ा हुआ है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन उसका नाम है, डीआरडीओ का फुल फॉर्म। तो द्वारा डिजाइन और विकसित ट्वेल्व, कितने दोस्तों, twelve short span bridging system, यानी कि S S B S ten metre का पहला उत्पादन लॉट शामिल किया गया है। ये चीज़ याद रखेंगे हमारे सेना में दोस्तों, ये चीज़ याद रखेंगे। अगर बात करें दोस्तों यह कितने मीटर तक के अंतराल को पाटने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है, तो बताएंगे 9.5 मीटर, 9.5 मीटर तक के दोस्तों आराम से यह पाट सकता है इसमें, है ना दोस्तों। अगर बात करेंगे अगर इसका सड़क मार्ग प्रदान करेगा कितने मीटर, कितने मीटर चौड़ा, तो बता देंगे 4 मीटर चौड़ा यह सड़क मार्ग प्रदान करेगा दोस्तों, ठीक है। ये बात याद रखेंगे, जो सैनिकों की तेज आवाजाही सुनिश्चित करता है। दोस्तों आपको पता होगा बहुत जगह दर्रों वगैरह में आप देखते होंगे कि जो सेनाएं होती हैं वो आराम से नहीं जा पाती हैं, है ना, तो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा ये सूटेबल होगा। अब यहाँ पे बात हुआ है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ के जो अध्यक्ष हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी हैं और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1958 को हुआ था। 1958 को नासा की भी स्थापना हुई थी, नासा, नासा जो कि अमेरिका की एक स्पेस एजेंसी है दोस्तों। भारत की स्पेस एजेंसी इसरो है, जापान की जाक्सा है, यूरोपियन एजेंसी की ईएसए है और चीन की सीएसए है। याद रखेंगे दोस्तों, ये बातें आपसे पूछी जा सकती हैं। अगर डीआरडीओ के बारे में और बात करें दोस्तों तो पता है आपको 1980 में स्वतंत्र रूप से रक्षा विभाग में यह लगाया गया था डीआरडीओ, पूरा पूरे तरीके से बात करेंगे दोस्तों, तो याद रखेंगे इसको। अच्छा, यह केवल और केवल डीआरडीओ पता है क्या काम करता है भारत में? भारत के रक्षा क्षेत्र के सामग्री सुनिश्चित कर उसको विकास करना, मतलब उसके, उसको विकसित करता है, उसके उससे प्रोन्नति करता है, जिसमें मिसाइल, टैंक एवं एंटी टैंक हो गया, तो बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल, लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर आदि अन्य रक्षा सामग्री होता है। अच्छा, बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल में क्या अंतर है? तो दोस्तों बता देंगे, जो बैलिस्टिक मिसाइल होता है वो अपने टारगेट को किस प्रकार से हिट करता है, ऐसे देखिएगा ध्यान से। जैसे यहाँ पे इसका टारगेट है और यहाँ से हम बैलिस्टिक मिसाइल को छोड़ रहे हैं, तो इस प्रकार से परवलयाकार आकृति पे जाके अपने टारगेट को हिट करता है। लेकिन जो क्रूज मिसाइल होता है दोस्तों, वह सीधा पृथ्वी के मतलब अर्थ के सतह के पैरेलली जाता है, सतह के पैरेलली जाके अपने टारगेट को हिट करता है। ये चीज़ याद रखेंगे, क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल में अंतर होता है। हाल ही में राष्ट्रपति ने कितने राज्यों में नए राज्यपाल की नियुक्ति की है दोस्तों? तो यह वेरी इंपॉर्टेंट, इस पर हम शॉर्ट वीडियो एक बनाएंगे आपके लिए, आप इसको देख सकते हैं। इस पर एक शॉर्ट वीडियो बनाएंगे दोस्तों। इसमें आप याद रखेंगे आठ राज्यों में नए राज्यपाल की नियुक्ति हुई है। तो याद रखेंगे कौन कौन से दोस्तों राज्य हैं। कर्नाटक में थावरचंद गहलोत राज्यपाल बने हैं, मध्य प्रदेश में मुंगू भाई छन छगन भाई पटेल बने हैं, मिजोरम में डॉक्टर हरि बाबू कमभपति कमभ कमभमपति इन, इनको बनाया गया है। हिमाचल प्रदेश में राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बने हैं, गोवा में पी एस श्रीधरन पिल्लई बने हैं, त्रिपुरा में सत्यदेव नारायण आर्य को बनाया गया है, झारखंड में रमेश बैस जी को बनाया गया है। रमेश बैस जी पहले मिजोरम के थे, इनको बना दिया गया है कहाँ पे दोस्तों? रमेश बैस जी पहले त्रिपुरा के थे दोस्तों, उनको झारखंड का बना दिया गया। याद रखेंगे त्रिपुरा को उठाकर रमेश बैस को कहाँ कर दिया गया? झारखंड पे। हरियाणा में बंडारू दत्तात्रेय को बनाया गया है। बंडारू दत्तात्रेय पहले हिमाचल प्रदेश के थे, हरियाणा का उनको फिर से हरियाणा में बना दिया गया है। और हरियाणा के जो थे, हम इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जहाँ पे आपको सारी चीज़ें हम ट्रिक से बता देंगे। यह चीज़ जो बताया गया उसको कॉपी पे नोट कर लेंगे और बाकी अगर आपको याद करने का तरीका बताएंगे तो हम बिल्कुल ट्रिक से एक सेपरेट वीडियो इसको लिए लाएंगे दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, हाल ही में आदिवासी आय बढ़ाने के लिए केवीआईसी परियोजना यानी कि बोल्ड में किस पौधे को प्रोत्साहन दिया जाएगा? तो याद रखेंगे दोस्तों किसको? बांस को। बांस दोस्तों पता है क्या है? एक घास है, घास का एक रूप है घास। दोस्तों जो बांस है ना, ये बारहों मास में उगता है और पता है हर घास की अगर देखेंगे एक घंटे की तो तीन सेंटीमीटर की उसकी बढ़ बढ़ती है, तीन सेंटीमीटर बढ़ता है दोस्तों। याद रखेंगे केवीआईसी, केवीआईसी यानी कि खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि Khadi and village industries commission, जो केवाईसी का फुल फॉर्म है दोस्तों, ने शुष्क और अर्ध शुष्क भूमि क्षेत्रों में बांस आधारित हरे पैच बनाने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड यानी कि ड्रॉप्ट में भूमि पर बांस ओएसिस, याद रखेंगे bamboo oasis on lands in drought. BOLD का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा दोस्तों? B O L D. BOLD का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा याद रख लेंगे, पूछा जा सकता है। Bamboo oasis Bamboo oasis on lands in drought launch किया गया है, जो अपनी तरह का पहला अभ्यास है दोस्तों। यह भारत में अपनी तरह का पहला अभ्यास है जो राजस्थान के उदयपुर में आदिवासी गांव निचला मंडवा से शुरू किया गया था। इस परियोजना के तहत विशेष बांस प्रजातियों के 5000 पौधे यानी कि बम्बुआ, बम्बूसा, बम्बूसा टुल्डा और बम्बूसा पॉलीमोर्फा को लगभग 16 एकड़ में खाली ग्राम पंचायत भूमि में लगाया गया था। ये जो बम्बूसा टुल्डा है, बम्बूसा पॉलीमोर्फा है दोस्तों, ये बम्बू के ही प्रकार होते हैं, याद रखेंगे। दोस्तों अगर बांस क्या है, बांस सदाहार सदाबहार पौधा है दोस्तों, याद रखेंगे। जो हालांकि यह एक पेड़ की तरह दिखाई देता है, हालांकि पौधा ये पेड़ तो होता नहीं है। सत्तर परसेंट हिस्सा का लीजिए, सत्तर परसेंट इसका हिस्सा जो होता है वो दोस्तों उत्तरी पूर्वी राज्य देश के कुल बांस उत्पादन का सत्तर परसेंट हिस्सा उगाता उगाया जाता है भारत में, ये चीज़ याद रखेंगे। अगर बात करें के वी आई सी की स्थापना नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में हुआ था। के वी आई सी का मुख्यालय मुंबई में है। के वी आई सी के जो अध्यक्ष हैं दोस्तों विनय कुमार सक्सेना जी हैं, आप इसको याद रख सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय ने दिया वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन को सरकारी मान्यता? दोस्तों बिल्कुल महत्वपूर्ण यह प्रश्न है दोस्तों आपके लिए, याद रखेंगे किस मंत्रालय के द्वारा दिया गया है दोस्तों। बॉक्सिंग आ गया तो जाहिर सी बात है खेल मंत्रालय की ही बात होगी, तो खेल मंत्रालय द्वारा दिया गया। खेल मंत्री किरण रिजिजू द्वारा यह काम किया गया है दोस्तों। खेल मंत्री कौन है? किरण रिजिजू जी हैं। युवा मामले और खेल मंत्रालय ने भारत में किक बॉक्सिंग खेल के प्रचार और विकास के लिए डब्ल्यू ए के ओ यानी कि इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन को राष्ट्रीय खेल महासंघ यानी कि एन एस एफ के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया है दोस्तों। किक बॉक्सिंग के खेल की मान्यता और विकास के लिए ओलंपिक आंदोलन में पूरी तरह से शामिल और स्वीकार किया जाना महत्वपूर्ण है दोस्तों, ये चीज़ याद रखेंगे। अगर बात करेंगे युवा मामले या फिर खेल मंत्रालय किसके पास है तो बता देंगे दोस्तों किरण रिजिजू के पास है, ये बात आप याद रखेंगे, यहाँ से पूछा जा सकता है प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न, हाल ही में हाल ही में कौन होगा टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत का ध्वजवाहक दोस्तों? तो याद रखेंगे दो लोग होंगे, मैरी कॉम जो कि छः बार से दोस्तों, छः बार या लगातार नहीं कहेंगे दोस्तों, लेकिन अगर यह इनकी बात करें दोस्तों छः बार यह विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप चैंपियन हो चुकी हैं, यानी कि चैंपियनशिप इनके पास आ चुका है, गोल्ड मेडलिस्ट हैं। अगर बात करें मनप्रीत सिंह दोस्तों, मनप्रीत सिंह पुरुष हॉकी टीम के कैप्टन हैं, ये बात याद रखेंगे दोस्तों। जो ओलंपिक 2021 है ये 22 में 2020 में होने वाला था, लेकिन कोरोना के कारण ये 2021 में हुआ होगा। और अगर बात करें 2024 वाला कहाँ पे होगा तो बता देंगे दोस्तों फ्रांस में होगा, फ्रांस के पेरिस में। 2028 वाला जो ओलंपिक होगा दोस्तों ग्रीष्मकालीन, ये कहाँ पे होगा तो बता देंगे दोस्तों अमेरिका में होगा, अमेरिका और कनाडा में। और 2032 वाला जो होगा दोस्तों भारत में, इंडिया यानी कि इंडिया में होने वाला है, ये बात याद रखेंगे। अगर दोस्तों बात करें भारत के ध्वजवाहक ये तो होंगे ही, 2018 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक विजेता कौन थे तो बता देंगे दोस्तों बजरंग पुनिया थे। 2018 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में जो रजत पदक विजेता थे दोस्तों बजरंग पुनिया, आठ अगस्त को समापन समारोह में ध्वजवाहक होंगे। यह समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन होगा? बजरंग पुनिया होंगे। बजरंग पुनिया, ये चीज़ याद रखेंगे, जो दोस्तों एक तरह से कुश्ती प्लेयर हैं, है ना, कुश्ती प्लेयर हैं। और जो दोस्तों अगर बात करें, अगर स्टार्टिंग में मतलब कि इन जो स्टार्ट किया जाएगा ध्वजवाहक कौन होंगे, समारोह में कौन होंगे दोस्तों, तो बता देंगे मैरी कॉम और मनप्रीत। और अगर समापन समारोह की बात करेंगे दोस्तों तो हो जाएंगे दोस्तों कौन होंगे? बजरंग पुनिया। उद्घाटन समारोह में मैरी कॉम, मनप्रीत सिंह। और अगर समापन समापन समारोह की बात करेंगे तो बजरंग पुनिया दोस्तों, यह पूछा जा सकता है आपसे, तो इसको याद रखेंगे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसने पूरा किया एक हज़ार प्रथम श्रेणी विकेट दोस्तों, किसने लिया है एक हज़ार प्रथम श्रेणी का विकेट? तो बता देंगे जेम्स एंडरसन दोस्तों, जेम्स एंडरसन द्वारा यह कारनामा किया गया है दोस्तों। जेम्स एंडरसन जो है दोस्तों एक अनुभवी गेंदबाज हैं जेम्स एंडरसन इंग्लैंड के, जिन्होंने दोस्तों याद रखेंगे औसतन छब्बीस दशमलव छः सात की औसत से छः सौ सत्रह विकेट लिए हैं। ये चीज़ याद रखेंगे दोस्तों। एक सौ बासठ टेस्ट मैचों में अगर बात करें, एक सौ बासठ टेस्ट मैचों में छब्बीस दशमलव छः सात के छः सात यानी कि twenty six point six seven के रेट से इन्होंने सिक्स वन सेवन विकेट इन्होंने अपने नाम किया है दोस्तों, याद रखेंगे दोस्तों। तीस पाँच यानी कि थर्टी पाँच कोर्स और तीन दस विकेट मैच हैं जिसमें ये शामिल हैं, याद रखेंगे दोस्तों। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में खादी प्राकृतिक ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है दोस्तों? तो बता देंगे वही नितिन गडकरी जी को बनाया गया है दोस्तों, है ना, नितिन गडकरी जी को बनाया गया है आपका खादी प्राकृतिक ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों, खादी प्राकृतिक ब्रांड। अच्छा, नितिन गडकरी जी की बात अभी हमने किया है ना, नितिन गडकरी जी क्या हैं आपके, किस मन, इनके पास कौन सा मंत्रालय है नितिन गडकरी जी के पास? तो बताएंगे दोस्तों रोड एंड ट्रांसपोर्ट मंत्रालय इनके पास, यानी कि एमएसएमई सेक्टर है। नेक्स्ट प्रश्न, हाल ही में दिलीप कुमार का निधन हो गया दोस्तों, ये कौन थे? बहुत ही दुखद समाचार है, लेकिन आप याद रखेंगे दोस्तों यह बॉलीवुड अभिनेता हैं, बहुत ही ज़्यादा मशहूर बॉलीवुड अभिनेता है दोस्तों, थे दोस्तों आप कहेंगे। नेक्स्ट प्रश्न जो आपके आपके लिए दिया गया था आप बताएंगे, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर जुर्माना लगाया है दोस्तों? यह क्वेश्चन कल का क्वेश्चन ऑफ द डे था, तो आप इसका राइट आंसर बताएंगे दोस्तों, पंजाब और पंजाब एंड सिंध बैंक पर आरबीआई ने जुर्माना लगाया था दोस्तों। आरबीआई के बारे में जितना जानते हैं आप लिख डालिए, क्योंकि हम बहुत बार डिस्कस करा चुके हैं। हाल ही में महिला क्रिकेटर में सबसे ज़्यादा रन किसने बनाया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन ऑफ द डे है, आप इसके बारे में बताएंगे। और कल का ही प्रश्न है, तो आप कल हम इसके बारे में जितना चीज़ बताए थे आप लिख डालेंगे दोस्तों। अगर वीडियो सेशन आपको अच्छा लगता है दोस्तों तो डेली या फॉलो करिए छः बजे सुबह, बहुत ही इसका लाभ मिलने वाला है आपको दोस्तों। यह वीडियो सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। सारे एग्जाम्स में करंट अफेयर, स्टैटिक जीके, ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, तो आप अपडेट रहेंगे हमेशा। अगर पढ़ते हैं तो भी, अगर नहीं पढ़ते हैं तो अपने भाई बहन जो भी हैं आपके रिलेटिव उनको बताइए दोस्तों, है ना। धन्यवाद। अगर वीडियो सेशन आपको अच्छा लगता है तो आप ज़रूर इसको शेयर करेंगे।